गुड मॉर्निंग बच्चों। पिछले वीडियो में मैंने पाठ दो से जितना भी आपको पढ़ाया था, उसको पुनः दोहराते हुए आज हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है? पाठ दो, वर्ण एवं मात्राएँ, लेटर्स एंड वॉवेल मार्क्स। वर्ण, भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं। वर्ण के भेद, वर्ण के कितने भेद होते हैं आपको याद होगा? वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण। स्वर वर्ण कितने होते हैं? ग्यारह यानी इलेवन। और व्यंजन वर्ण कितने होते हैं? तैंतीस यानी थर्टी थ्री। स्वर वर्ण ये स्वतंत्र ध्वनियाँ हैं, इनका उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता के होता है। व्यंजन वर्ण इन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर वर्णों की सहायता ली जाती है। संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? चार। कौन कौन से? श, त्र, ज्ञ, स्र। उक्षिप्त व्यंजन कितने होते हैं? दो। कौन कौन से? ड़, ड़। अयोगवाह वो कितने होते हैं? दो हैं। किस किस से बना है? अंग यानी अनुस्वार और अह यानी विसर्ग। अनुनासिक या चंद्रबिंदु यानी चंद्रबिंदु के। अब हम इसके आगे मात्राएं पढ़ेंगे यानी वॉवेल मार्क्स। शब्द बनाते समय व्यंजन के साथ स्वरों का जो सूक्ष्म रूप अर्थात चिन्ह मिलाया जाता है उसे मात्रा कहते हैं। जैसे मोर, मोर कैसे बना है? म प्लस ओ प्लस र, यानी म प्लस ओ का चिन्ह है यानी मात्रा है, प्लस र मिला के क्या बन गया है? मोर। इस तालिका में स्वर, मात्रा और व्यंजनों के साथ मात्रा सहित बने शब्द दिखाए गए हैं। इसको देखिए और ध्यान से समझिए। अ, अ की कोई मात्रा नहीं होती, सब में सभी व्यंजन में मिलकर बना रहता है पहले से ही। तो जल, घर, नल।
आ आ की मात्रा देखिए। ज में आ की मात्रा लगाने से जा हो गया और ल मिलाकर क्या बन गया? जाल। ज्ञ में आ की मात्रा मिलाकर और न क्या बन गया? ज्ञान। र में आ, आ की मात्रा मिलाया गया और त क्या बन गया? रात। इ, छोटी ई की मात्रा देखिए। ट में छोटी ई लगाई गई और न क्या बन गया? टिन। प में छोटी ई, न पिन। ख में छोटी ई और ल मिलाकर क्या बन गया? खिल। बड़ी प में बड़ी ई की मात्रा लगी है और ल में आ की, क्या बन गया? पीला। न में बड़ी की मात्रा और ल मिलाकर नील। क में बड़ी की मात्रा और ल मिलाकर क्या बना? कील। उ, छोटे उ की मात्रा देखिए। प में छोटा उ, पु और ल मिलाकर क्या बना? पुल। क में छोटा उ, कु और ल मिलाकर कुल। ग में छोटा उ और ड़ गुण। बड़ा उ की मात्रा देखिए। प में बड़ा उ, पू, ज में आ की मात्रा जा मिलाकर क्या बन गया? पूजा। फ में बड़ा उ और ल मिला के बन गया फूल। भ में बड़ा उ और ल जब ये दोनों मिले क्या बना? भूल। री री की मात्रा देखिए। क में री की मात्रा लगी है तो क्री और प में आ की मात्रा पा, दोनों मिलकर क्या बने? कृपा। ग में री की मात्रा और ह मिलकर क्या बन गया? गृह। म में री की मात्रा और द में आ की मात्रा क्या हो गया? मृदा। ए ए की मात्रा देखिए। प में ए की मात्रा और ड़ मिलकर पेड़। भ में ए की मात्रा ड़ मिलकर भेड़। त में ए की मात्रा ल मिलकर तेल। ए की मात्रा, म में ए की मात्रा और ल में आ की मात्रा क्या बन गया? मैला। थ में ए की मात्रा और ल में आ की मात्रा थैला। भ में ए की मात्रा और स में आ की मात्रा भैंसा। ओ की मात्रा, म में ओ की मात्रा और र मिलकर मोर। श में ओ की मात्रा और र मिलकर शोर। च में ओ की मात्रा और र मिलकर चोर। औ की मात्रा देखिए। औ और र त मिलकर क्या हो गया? औरत। औ जा और र मिलकर औजार। फ में औ की मात्रा और ज फौज। इनके अतिरिक्त र व्यंजन का प्रयोग इन चिन्हों के रूप में भी किया जाता है। प प में र लगा है और ए की मात्रा और स क्या हो गया? प्रेस।
पर्वत, प, व व में रेफ लगा है, त, पर्वत। फिर है ट्रक, ट में र लगा है नीचे और क, क्या हो गया? ट्रक। ठीक है। र र व्यंजन वर्ण में उ तथा उ की मात्रा अन्य वर्णों की तरह न तो ऊपर लगाई जाती है और न ही नीचे, बल्कि यह मात्रा र व्यंजन के बीच में लगाई जाती है। जैसे र में छोटा उ की मात्रा लगाई गई तो हो गया रू, रुपया। ठीक है। और र में बड़ा उ लगाया गया और म में आ की मात्रा और ल मिला के बन गया रुमाल। ठीक है। अ स्वर की ध्वनि सभी व्यंजनों में मिली रहती है। अ का अपना कोई मात्रा या चिन्ह नहीं होता। ये बात बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। ठीक है। बच्चों, एक बात बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। अ स्वर की ध्वनि सभी व्यंजनों में मिली रहती है। अ का अपना कोई मात्रा चिन्ह नहीं होता। ठीक है। अब हम अभ्यास करेंगे आगे। आपकी बुक में दिया हुआ है, इसको मैं समझा देती हूँ, आप अपनी बुक में करेंगे। पहला है, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, वर्ण से आप क्या समझते हैं? आपने, आप पढ़ चुके हैं, इसका आंसर क्या होना चाहिए? भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते उसे वर्ण कहते हैं। ख, व्यंजन किसे कहते हैं? हिंदी में व्यंजनों की संख्या कितनी है? इसका आंसर क्या होना चाहिए? जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर वर्णों की सहायता ली जाती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी में व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। अयोगवाह किसे कहते हैं? ग देखिए, इसका आंसर क्या होना चाहिए? जो वर्ण न तो स्वर होते हैं और न ही व्यंजन, उसे अयोगवाह कहते हैं। घ, संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं? उदाहरण सहित लिखिए। क्या होगा इसका आंसर? दो व्यंजनों के योग से बने व्यंजन संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं, जैसे जैसे श, त्र, ज्ञ, स्र। दूसरा देखिए, सही कथन के आगे सही का तथा गलत कथन के आगे गलत का चिन्ह लगाइए। अब इसको ध्यान से देखेंगे और इसको समझेंगे कि सही है या गलत, पहले जानेंगे फिर निशान लगाएंगे। ठीक है। क देखिए, व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। तो आपने इसको पढ़ रखा है कि व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। ये क्या होगा? सही। ख, श, त्र, ज्ञ और स्र संयुक्त वर्ण है। आपने पढ़ा है, ये चार संयुक्त वर्ण हैं, इसलिए ये भी सही है। ग, ड़ और ह उत्क्षिप्त व्यंजन है, ये भी आपने पढ़ा है, तो क्या होगा? सही होगा। घ, स्वरों का सूक्ष्म रूप मात्रा कहलाता है, अभी आपने पढ़ा, तो सही होगा। अंग, चंद्रबिंदु अनुनासिक नहीं है, आपने पढ़ा है कि चंद्रबिंदु अनुनासिक है, इसलिए ये गलत होगा। तीसरा देखिए, खाली जगह भरिए। क, भाषा की सबसे छोटी इकाई है, क्या है? वर्ण। ख, जो वर्ण न तो स्वर होते हैं न न ही व्यंजन कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? अयोगवाह भरा जाएगा। ग, स्वर एवं व्यंजनों की कुल संख्या कितनी है? जब दोनों को मिलाएंगे तो चौवालीस है। घ, स्वरों का सूक्ष्म रूप क्या कहलाता है? मात्रा, यहाँ भरा जाएगा मात्रा, ठीक है। चौथा देखिए, नीचे दिए गए चित्रों की सहायता से शब्दों को उचित मात्राओं से पूरा कीजिए। यहाँ सिर्फ मात्रा लगानी है, ठीक है। अब चित्र में देखिए क्या बना हुआ है, पंखा। तो लिखा क्या है? पंख, तो ख में यहाँ आ की मात्रा लगेगी, ठीक है। मोर, मोर बना है, मोर कैसे लिखा जाएगा? म कौन सी मात्रा लगेगी, किसकी? ओ की, और र क्या हो जाएगा? मोर। पिन बना हुआ है, तो पिन में प में किसकी मात्रा आनी चाहिए? छोटी ई की, और न क्या हो जाएगा? पिन। रुपया बना हुआ है, तो रुपए में कौन सी मात्रा आएगी? र में उ की मात्रा, क्या हो जाएगा? रुपए। फूल, फूल में फ में किसकी मात्रा आएगी? बड़े ओ की, और ल फूल। गृह, ग में री की मात्रा आएगी और ह मिलकर क्या हो जाएगा? गृह, ठीक है। आपका ये पाठ पूरा हो गया। जो भी काम मैंने दिया है वो सब बुक में कर लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।